बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि hair botox क्या है और घर बैठे आप ये ट्रीटमेंट किस तरीके से कर सकते हैं। तो मेरी वीडियो में एंड तक मेरे साथ रहेगा और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। hair botox बेसिकली एक ऐसा ट्रीटमेंट है जो आपके डैमेज बालों को रिपेयर करता है और आपके बालों की शाइन और लस्टर को रिस्टोर करता है। अच्छा, अब आप ये सवाल करेंगे keratin treatment क्या है, तो keratin treatment बेसिकली आपके बालों की फ्रिजनेस को कम करता है और आपके बालों को स्ट्रेटन करता है। सो, दोनों में इतना कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, मगर अगर आप सैलून में जाते हैं तो आपको दोनों के डिफरेंट चार्जेस पे करने पड़ते हैं। लेकिन जो मास्क मैं आज आपको बताने जा रही हूँ वो घर पर किसी hair botox से कम नहीं है। मैं आपको इसके लिए चैलेंज करती हूँ क्योंकि ये मास्क मैंने खुद बहुत अरसे तक अप्लाई किया और मुझे इसके बहुत शानदार रिजल्ट्स मिले हैं। अगर आप सैलून में जाकर किसी ऐसे ट्रीटमेंट को लेने का इरादा रखती हैं तो ठहरिए, एक दफ़ा इस मास्क को ट्राई करना ज़रूर बनता है कि ये एक जेल बेस्ड मास्क है और इसकी एप्लीकेशन से आपके बाल आपको खुद ही मैनेजेबल नज़र आएंगे। उनमें जो डलनेस है, जो डैमेज हो चुके हैं, इंशाल्लाह वो रिपेयर होना शुरू हो जाएंगे और साथ ही साथ बालों का लस्टर, बालों की शाइन जो कहीं खो गई है और आप उसको तलाश रहे हैं वो भी आपको मिल जाएगी। सो, परेशान की बात ही नहीं है, अपने पैसे महंगाई के इस दौर में ज़रूर बचाइए और घर बैठे इस ट्रीटमेंट को ज़रूर अप्लाई करें। चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़। यही तो एक छोटा सा काम है जो आप कर सकते हैं, बाकी काम तो मैंने करना है। नहीं नहीं, मजाक कर रही हूँ। आपने भी इस मास्क को बनाना है और मेहनत तो आपकी भी लगनी है, मगर एक मज़े की बात यह है कि ये मास्क बहुत बजट फ्रेंडली है। आपको सिर्फ सौ रुपये रखने हैं अपने पास और चले जाना है पंसार की दुकान पे। पंसार से आपको लेना है पचास रुपये का, क्या लेना है भाई, पचास रुपये का फ्लैक्स सीड्स, जिसे अलसी के बीज कहा जाता है। लिफाफा भर के पंसार आपको दे देगा और आपने साथ ही साथ पचास रुपए के आंवला, रीठा, बालजड़, सिकाकाई भी ले लेना है। अगर आप इन चारों को पिसा हुआ ले लेंगे तो ज़्यादा अच्छी बात है, वरना घर में खुद ही कुंडी से थोड़ी सी रगड़ाई और पिसवाई कर लीजिएगा। आमला, रीठा, सिकाकाई और बालजड़ के इस पाउडर को आपने अपने पास किसी एक कंटेनर में महफूज कर लेना है और ये बहुत ही बहुत ही बॉम्ब डॉट कॉम रिजल्ट देता है आपको। मैं तो नॉन स्टॉप बोलती जाऊंगी, मगर आपको हमने पटरी पे लेके जाना है। सो मेरे साथ आइए, बनाते हैं ये अमेजिंग मास्क जो कि घर पर एक बोटॉक्स ट्रीटमेंट है।
हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है अलसी के बीज। अलसी के बीज के हेल्थ के हवाले से तो बेहद बेनिफिट्स हैं, लेकिन ये बालों के लिए भी बहुत अच्छा है। ये आपके बालों को स्ट्रेंथन करता है और आपके बालों को ब्रेकेज से प्रोटेक्ट करता है। अलसी के बीज हमें चाहिए दो चम्मच। हमारा सेकेंड इंग्रेडिएंट है आमला, रीठा, सिकागाई, बालजड़ का पाउडर। ये आपने पीस लेना है। ये मैंने पहले ही कंटेनर में डाल के रखा हुआ है और इसको मैं इस्तेमाल करती हूँ। हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट है एवियन कैप्सूल्स, जिन्हें विटामिन ई कैप्सूल्स भी कहा जाता है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे। आपको ये चाहिए फोर हंड्रेड एम जी के बालों के लिए, आपके स्किन के लिए बेहद अच्छे हैं, उनको नरिश प्रोवाइड करते हैं। विटामिन ई के कैप्सूल्स हम शामिल करेंगे दो अदद।
सबसे पहले आप एक पैन लें और उसमें दो कप पानी शामिल कर लें। आंच आपने हल्की रहने देनी है। उसके बाद जब ये पानी थोड़ा सा उबलने आ जाए तो आपने इसमें अलसी के बीज डाल देने हैं। अब आपने इसको अच्छे से हिलाते जाना है ताकि ये जेल फॉर्म में आ जाए और जब पानी एक कप रह जाए तो आपने इसको चूल्हे से उतार देना है। चूल्हे से उतारने के बाद आपने इसको छान लेना है ताकि आपको एक अच्छी जेल मिल जाए। अच्छी तरह से छानने के बाद आपको कुछ इस शक्ल की जेल मिल जाएगी। आपने इस जेल में गरम-गरम आंवला, रीठा, सिकाकाई और बालजड़ का पाउडर शामिल कर लेना है और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद आपने दो घंटे के लिए इसको ढक कर रख देना है। अब आपने इसमें विटामिन ई के कैप्सूल्स शामिल कर लेने हैं और उसके बाद इसको एक दफ़ा दोबारा अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आपने इसको कुछ यूँ लगाना है कि आपने अपने बालों को अच्छे तरीके से कंघी कर लेनी है और बालों के पोर्शंस बना लेने हैं। फिर सबसे पहले आपने अपने बाल स्कैल्प पे अच्छे तरीके से इसका मसाज करना है और फिर रूट से लेके टिप तक आपने इसको एक एक बाल पे लगाना है, कोई बाल बाकी ना रह जाए। साथ ही साथ आपने अपने बालों को कॉम्ब भी करते जाना है और उसके बाद आप अपने बालों को खुला छोड़ दें। एक घंटे के बाद अपने अपने बालों को वॉश कर लेना है। वीक में आपने इसको दो मरतबा ज़रूर करना है और मुझे उम्मीद है कि इसके बाद आपको किसी किस्म की कोई rebonding की ज़रूरत नहीं रहेगी और ना ही आपका हेयर फॉल होगा इंशाअल्लाह।
उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मुझे कमेंट सेक्शन में आपने ज़रूर बताना है कि इस एप्लीकेशन के इस्तेमाल से आपको कैसा रिजल्ट मिला, क्योंकि रेमेडी बताना मेरा काम है और मैं आपको सिर्फ वही चीज़ बताऊंगी जो मैंने ख़ुद को अप्लाई की है। अगर आपको नहीं पता तो भाई मेरे रिश्तेदारों से पूछ लें, वो तो जानते हैं कि मैं इस किस्म के टोटकों को पहले ख़ुद अप्लाई करती हूँ और फिर किसी दूसरे को बताती हूँ। फिर आपने भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आपको आपकी बहन का बताया हुआ ये मास्क कैसा लगा और इसका रिज़ल्ट कैसा मिला। आज की वीडियो का इख्तिताम इस खूबसूरत बात पे करती हूँ कि बुलंद पाया मुसन्निफ़ीन की कुतुब के औराक में भी वो असबाक मौजूद नहीं जो वालिदैन अपनी ज़िंदगी के तजर्बात की रोशनी में आपको सिखाते हैं। वालिदैन की हर छोटी छोटी बात में आपके लिए एक ऐसा सबक होता है जो कि आपको बड़ी बड़ी किताबों में भी नहीं मिलेगा। तो अल्लाह करीम हमें इन असबाक को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की तौफीक दे और इसी के मुताबिक चलने की भी तौफीक दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then, अल्लाह।